माता का एक ऐसा मंदिर जहां रोज रात आट बजे मंदर की साफ सफाई का साला काम होने के बाद जब मंदर की कपाड बंध होते हैं और सुभे आर्थी के लिए और भक्तों के दर्शन हेतू जब इस मंदर की कपाड खोले जाते हैं तो कुछ ऐसा नजारा दिखता है जिसे देखकर लोग आश्चरी चकित हो जाते हैं दोस्तो भक्तो भाव विवर होते ही है और साथी साथ नास्तिक जो होते हैं वो ये सोचते हैं कि आकर ये कैसे संभव है दोस्तो होता ये है इस मंदर में सुभी के वक्त जब कपाट खुलते हैं इस मंदर के तो दिखता है कि माता की चर्नों में फूलर पित है और पूजा पाट हो चुकी है दोस्तो भाव सोच रहे होंगी कि ऐसा कैसे संभव है लेकिन इस मंदर में रो जाना ये घटना घटती है अब यहां कौन आता है कौन पूजा कर जाता है इसके बार में प्रच्रित मानिता है लेकिन आज तक कभी किसी ने किसी को इस मंदर में आते नहीं देखा है और नहीं पूजा करते वे देखा है तेकिन फिर भी सुभ़ जब कपाट खुलते हैं सब के सामने तो पूजा पहले से हुई मिलती है तो दोस्तों चली चलते हैं इस वीडियो को सिभात कर लेते हैं और देखते हैं कि कौन है वो जो सुभे मंदर में पूजा करने के लिए आता है उसके पीछी कौन सी प्रचली तो पौड़ानिक मानिता है ये मंदर कहां स्थित है ये सारे जानकारिया आज हम आपको इस वीडियो के मादिम से देंगे लेकिन उसके पहले अगर आपने हमाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइबर के घंटा दबा दीजे और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को धेलो लाइक देकर मुझे प्रोटसाहिप जरूर कीजिएगा तो चले चलते हैं इस वीडियो की शुरवात कर लेका है मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित महर देवी का मंदिर जो विश्व प्रसिद्ध है यहां भक्त के सभी मनुकामनाई पूरी होती है मा के इस मंदिर को शारदा देवी मंदिर की नाम से भी जाना जाता है देश भर में देवी शारदा का यह एक मातर मंदिर है यहां माद्रुगा देवी सरस्वती के रूप में दर्शन देती है शाम के वक इस मंदर की कपाट बंध हो जाने पर कुछ ऐसा होता है जिसे सुनकर आप आस्चरी चकित हो जाएंगे और ये सोचेंगे कि आखिर ये कैसे संभव है तो चली अब जानते हैं कि आखिर इस मंदर में ऐसा क्या होता है जिसकी वज़े से ये मंदर पुरी दुनिया के आकरशन का केंद्र है देवी का यह विशेश मंदर त्रकुट परवत की चोटी पर मद्ध भाग में स्थित है जहां देवी शारदा के अतरिक्त, देवी काली, दुर्गामा, गौडी शंकर, फूलमती मादा, काल भहरवी, शेशनाग, जल्पा देवी और ब्रह्मदेव की भी पूजा होती है कहते हैं कि शाम की आरती होने के बाद जब मंदर की कपाट बंद करके सभी पुजारी नीचे आ जाते हैं तब यहां मंदर के अंदर से घंटी और पूजा करने की आवाजे आती है कहते हैं कि मा के भक्त आलहा अभी भी पूजा करने आते हैं अक्सर सुभे की आरती वे ही करते हैं आलहा और उदल दोनों भाईयों ने सबसे पहले जंगल के बीचों बीच शार्दा देवी की समंत्री की खोज की थी आलहा ने यहां 12 वर्सों तक माता की तपस्या की थी आलहा माता को शार्दा माई कहकर पुकारते थे इसलिए प्रचलन में उनका नाम शार्दा माई हो गया ये भी मानिता है कि यहां पर सर्व पर्थम आदी गुरु शंकराचारी जी ने नवी और दस्वी शताबदी में पूजा अर्चना की थी मानिता है कि माने आलहा को उनकी भक्ती और वीर्था से प्रसंद्न होकर अमर होने का वर्दान दिया था लोगों की माने तो आज भी रात आठ बजे मंदर की आर्थी के बाद साफ सफाई होती है और फिर मंदर के सभी कपाट बंद कर दे जाते हैं इसके बावजूद भी जब सुभे मंदिर को पुनह खोला जाता है तो मंदिर में मा की आरती और पूजा किये जाने के सबूत मिलते हैं आज भी यही मानिता है कि मा शार्दा के दर्शन हर दिन सबसे पहले आलहा और उदल ही करते हैं आलहा और उदल ये दोनों भाई बुंदेल खंड के मोहबा के वीर योध्धा और परमार के सामन्त थे कलिंजर के राजा परमार के दरवार में जगनीक नाम के एक कवी ने आलहा खंड नामक एक कावी की रचना की थी उसमें इन वीरों की गाथा वर्मित है इस ग्रंथ में दो वीरों की बावल लड़ाईों का रोमांच कारी वर्नन है आखरी लड़ाई उन्होंने पिर्थिविराज चोहन के साथ लरी थी मान्यता है कि मा के परमभक्त आला को मा शारदा का असरवात प्राथ था लिहाजा पिर्थिविराज चोहन की सेना को भी पीछे हटना परा था मा की आदेश अनुसार आला ने अपना हत्यार शारदा मंद्र पर चढ़ा कर नोग टेड़ी कर दे थी जिसे आज भी कोई सीधा नहीं कर पाया महर परवत का नाम प्राचिन धर्मगरंत महिंद्र में मिलता है इसका उल्लेग भारत के अने परवतों के साथ पुरानों में भी आया है मा शारदा की परतिमा के ठीक नीचे स्थित कुछ सिला लेग है जिसमें कुछ ऐसा लिखा है जो आज तक कोई नहीं पर सका महर केवल शारदा मंदर के लिए ही परसिद्र नहीं है बलकि इसके चारों और प्राचिन धरोहरे बिखरी परी है मंदर के ठीक पीचे इतिहास के दो परसिद्र योद्धाव वह देवी भक्त आलह और उदल के अखाड़े है तथा यहां एक तालाब और भव्य मंदर है जिसमें अमरत्तो का वर्दान प्राप आलह की तलवार उसी की विशाल परतिमा के हाथ में थमाई गई थी इस मंदर तक कैसे पहुँचे और यहां क्या देखें इसकी सारी जानकारिया हमने आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मेंशन कर दी है तो दोस्तो कैसा लागा आप सभी को यह वीडियो हमें कमिन बॉक्स के माध्यम से जरूर बोलीगा अगर आपने कभी पहले इस मंदर के दर्शन किये हैं और माता के दर्शन किये हैं तो इससी जूरे सभी अनभब हम से कमिन बॉक्स के माध्यम से जरूर कीजिएगा मैं आशा करता हूँ आप सभी को मेरा यह वीडियो बनाने के एपोर्ट पसंद आया होगा तो दोस्तो वीडियो को लाइक के साथ साथ शेयर जरूर कीजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल आद्बू ट्री वीडियो को सब्सक्राइक परके बैल अगर को प्रिस करना मत भूलीगा मैं हूँ आपका दूस प्रदीर जल्दे मिलता हूँ आपके साथ एक नए वीडियो में तता के लिए अपना खयाल रखीगा